नमस्कार मित्रों, स्वागत है अपने इस YouTube channel Roop Chandra tricky GS Guru में। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी टॉपिक रहेगी वो जो है छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो है जैन धर्म रहेगा। इसके पहले दोस्तों हम लोगों ने हम जो है बौद्ध धर्म के बारे में चर्चाएं किया और उसके उस इसमें दोस्तों हमारी जो टॉपिक चल रही है प्राचीन भारतीय भारत का इतिहास, एकदम जो है टॉपिक चल रहा है एकदम पार्ट वन पार्ट दो से संबंधित, मतलब कोई भी ऐसी टॉपिक नहीं जो छूट नहीं रही है, कोई भी टॉपिक नहीं छूटी जा रही है और एकदम जो है दोस्तों बेसिक से एकदम पढ़ाया जा रहा है। तो आज हम जो चर्चाएं करेंगे छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो है दोस्तों जैन धर्म, यानी जो है बौद्ध धर्म के बाद अब आज हम लोग जो चर्चाएं करेंगे वो जैन धर्म से संबंधित रहेगा। तो आइए देखते हैं हम लोग जैन धर्म से संबंधित जो है मुख्य मुख्य बातें। हम लोग जानते हैं भैया जो जैन धर्म है, यानी जैन शब्द जो जैन शब्द ये जो है संस्कृत के संस्कृत के जिन शब्द से बना है। यानी जो है जैन शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? जैन धर्म यानी जैन शब्द की उत्पत्ति जो है संस्कृत के जिन शब्द से बना है, संस्कृत के जिन शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है दोस्तों, जिसका अर्थ होता है विजेता। यानी जो है जो अपने इंद्रियों को अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ले, यानी अपने इंद्रियों को भस्म कर ले, वही जो है क्या कहलाता है? विजेता कहलाता है। तो जैन शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के जिन शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है विजेता। ये जो है जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थकार थे कौन थे? महावीर स्वामी। महावीर स्वामी महावीर स्वामी क्यों कहलाए? क्योंकि अपने जो है वो, वो जो है अपने इंद्रियों के एकदम अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर लिए थे, इसलिए जो है महावीर स्वामी क्या कहलाए? महावीर स्वामी कहलाए। यही और जो है दोस्तों गौतम गौतम बुद्ध ने क्या किया था? अपनी बुद्धि को जगाए थे, इसलिए वो क्या कहलाए? वो बुद्ध कहलाए। तो आइए हम लोग देखते हैं जो जिन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम, ये जो है जिन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके ऊपर किया गया था? तो जिन शब्द का जो प्रयोग सर्वप्रथम चौबीसवें तीर्थंकर, चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी के लिए किया गया था। किसके लिए किया गया था? महावीर स्वामी के लिए किया गया था जो है जिन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसके ऊपर? महावीर स्वामी जो क्या थे? जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार थे। दोस्तों क्योंकि महावीर ने अपनी समस्त इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली थी, महावीर स्वामी ने जो है अपने समस्त इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली थी, इसीलिए वे क्या कहलाए? वे जो है जिन कहलाए, यानी जो है विजेता कहलाए। कौन? जो है महावीर स्वामी। तो आइए और हम भी जो है चर्चाएं करते हैं जैन धर्म, ये जो है जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार कौन थे और जैन धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो हम लोग जानते हैं भैया जो जैन धर्म के प्रवर्तक थे कौन थे? ऋषभ देव, जिसको हम लोग जिसको हम लोग आदिनाथ के नाम से भी जानते हैं। ये जो जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रवर्तक कौन थे? ऋषभ देव थे। जो जैन धर्म के क्या थे? प्रथम तीर्थकार तीर्थंकार थे। हम लोग जानते भैया जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकार हुए। जो 24 तीर्थंकार हुए इसमें जो है प्रथम तीर्थंकार कौन थे? ऋषभ देव थे। और ऋषभ देव को हम लोग क्या कहते हैं? आदिनाथ के नाम से भी जानते हैं। तीन थोड़ा देखते हैं हम लोग नोट में देखेंगे।
यही जो है तीर्थंकार का अर्थ क्या होता है, यही तीर्थंकार का जो है तात्पर्य क्या होता है, तो हम लोग जानते हैं भैया तीर्थंकार का जो तात्पर्य होता है, जो व्यक्ति अन्य व्यक्तियों को मार्ग दिखाए, यानी जो है अन्य व्यक्तियों को रास्ता दिखाए, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तीर्थंकार कहते हैं। तीर्थंकार का तात्पर्य जो व्यक्ति अन्य व्यक्तियों को क्या दिखाए, मार्ग दिखाए। थोड़ा भैया हम लोग इसको देखते हैं। एक मंदिर है जिसको हम लोग दिलवाड़ा, दिलवाड़ा का जैन मंदिर, जो माउंट आबू, माउंट आबू राजस्थान में है, वहां जो है किसकी, उस दिलवाड़ा के जैन मंदिर में किसकी मूर्ति रखी गई है, तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकार ऋषभ देव की मूर्ति रखी गई है। और ये जो है इस दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ है, माउंट आबू राजस्थान में है। और किसने इसको, इसका निर्माण किसने करवाया था, बिमल, बिमल ने, बिमल के द्वारा करवाया गया था। इसलिए जो है बिमल शाही के नाम से इस मंदिर को भी जाना जाता है। और इसमें जो है किसकी मूर्ति रखी गई है, ऋषभ देव की मूर्ति रखी गई है, इसलिए इस मंदिर को आदिशाही के भी नाम से जाना जाता है। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ है, माउंट आबू। माउंट आबू जो है माउंट आबू पर्वत के पास है। माउंट आबू कहाँ भैया, ये जो है राजस्थान में स्थित है। तो इतना भी जानकारी हम लोग को मालूम रहना चाहिए। परीक्षा में पूछ लेता है दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है उसमें जो है किसकी मूर्ति रखी गई है, तो ऋषभ देव, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकार ऋषभ देव की जो है उसमें मूर्ति रखी गई है। आइए देखते हैं भैया हम लोग, ये तो हुआ जैन संबंधित कुछ खास बातें। अब देख, आइए हम देखते हैं पार्श्वनाथ के संबंधित। जो पार्श्वनाथ क्या थे, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकार थे और परीक्षाओं में बहुत पूछा जाता है, इनका जन्म पूछा जाता है, इनके पिता का नाम जो है पूछा जाता है। इसलिए जो है पार्श्वनाथ के, पार्श्वनाथ जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकार थे उसके बारे में हम लोग को चर्चाएं जरूरी से जरूरी करना है। तो भैया आइए देखते हैं हम लोग पार्श्वनाथ संबंधित कुछ बातें जो है। <clears throat> हम लोग जानते हैं भैया जैन धर्म के जो तेईसवें तीर्थंकार, परीक्षाओं में बहुत पूछा जाता है कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकार कौन थे, तो पार्श्वनाथ थे। जैन धर्म के तेईसवें और प्रथम ऐतिहासिक तीर्थंकार, परीक्षाओं में पूछ सकता है, प्रथम ऐतिहासिक एवं महान पुरुष के नाम से भी जानते हैं पार्श्वनाथ को। जिनका जन्म कहाँ हुआ था, जिनका जन्म काशी नरेश, काशी नरेश जो है अश्वसेन के घर में हुआ था। इनका जन्म नहीं, पार्श्वनाथ को जो जन्म हुआ था अश-, काशी नरेश, जो काशी के नरेश थे अश्वसेन, अश्वसेन के घर इनका जो है जन्म हुआ था। इनकी माता का नाम, यही जो है पार्श्वनाथ की माता का नाम रानी था, रानी, रानी वामा था। इनकी जो है माता का नाम क्या था, रानी वामा था। और इनकी जो है पत्नी का नाम, पत्नी का नाम था प्रभावती। इनकी पत्नी का नाम क्या था, प्रभावती था। थोड़ा नोट में देखेंगे भाई हम लोग, जो मोस्ट इंपॉर्टेंस है पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह, यानी जो है पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था, सर्प था। ये जो है पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था, सर्प था। यानी जो है जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकार पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह अगर पूछेगा तो क्या बताओगे आप, सर्प बताओगे। कैसे याद करोगे, ट्रिक एकदम बहुत सरल है। जब देखो भैया पार्श्वनाथ में यहाँ भी वाह के ऊपर जो है उड़मकुरा लगा है और सर्प में भी जो है उड़मकुरा लगा है। देखो यहाँ भी, यहाँ भी उड़मकुरा लगा है और यहाँ भी लगा है। तो ऐसे हम लोग सीक्वेंस से याद कर लेंगे। पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था, सर्प, सर्प पा में उड़मकुरा और इसमें भी उड़मकुरा लगा है। तो दोस्तों आइए देखते हैं और भी जो है बातें हम लोग।
आइए देखते हैं भैया हम लोग यानी पार्श्वनाथ संबंधित और भी बातें देखते हैं हम लोग। जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकार थे तो उनके मूर्ति यानी पार्श्वनाथ के मूर्तियों में उनके सिर पर एक सर्प को फन, एक सर्प का फन फैलाए दिख, दिखलाया गया है। सॉरी, उनके मूर्तियों में ये जो है पार्श्वनाथ के मूर्तियों में उनके सिर पर एक सर्प को फन फैलाए, उनका उसका फन फैलाए जो है दिखलाया गया है। तीस वर्ष की अवस्था में यही जो है पार्श्वनाथ जो है तीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने गृह त्याग दिया था दोस्तों। ये तीस वर्ष की अवस्था में गृह को यानी घर को त्याग दिया था। कौन? पार्श्वनाथ घर को त्याग दिए थे। और तिरासी दिन, तिरासो, तिरासी दिन की घोर तपस्या के बाद, तिरासी दिन की घोर तपस्या के बाद क्या कि चौरासवें दिन यानी ये एट्टी फोर, चौरासीवें दिन भैया उन्हें जो है पा, जो है पारसनाथ, पारसनाथ बिहार के, पारसनाथ में यानी जो है बिहार के सम्मेद शिखर पर, सम्मेद शिखर पर जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई। कहाँ हुई? सम्मेद शिखर पर। कहाँ? पारसनाथ बिहार, बिहार में पारसनाथ बिहार के सम्मेद शिखर पर जो है उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। किसको ज्ञान की प्राप्ति हुई? जो है पार्श्वनाथ को। पार्श्वनाथ क्या थे? जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकार थे। उन्हीं की जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। यानी जो है तिरासी दिन की घोर तपस्या के बाद चौरासीवें दिन जो है यानी एट्टी फोर, चौरासीवें दिन जो है उन्हें भैया पारसनाथ यानी बिहार के सम्मेद शिखर पर जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई। किसको? पार्श्वनाथ को। आइए थोड़ा एक बार फिर देखते हैं नोट। यही जो है जैन धर्म के अंदर लोकप्रिय पंच महाव्रतों में प्रथम चार महाव्रतों को यानी चार महाव्रत का प्रतिपादन किसने किया था? पार्श्वनाथ ने ही किया था। यही जो है जैन धर्म में जो पांच महाव्रत हैं उसमें से पहले के चार महाव्रत को किसने जोड़ा था? ये जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकार तीर्थंकार पार्श्वनाथ ने ही जोड़ा था। और पांचवा महा महाव्रत किसने जोड़ा था? महावीर स्वामी ने जोड़ा था, जिसका नाम है जो है क्या? ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य जो है उसको जो है किसने जोड़ा था? महावीर स्वामी ने जोड़ा था। यानी जो है पहले के चार महाव्रत थे जो जैन धर्म में, उसको जो है किसने जोड़ा था? जो चारों महाव्रत है उसको जो है जोड़ा था पार्श्वनाथ ने। और पांचवा महाव्रत किसने जोड़ा था? तो महावीर स्वामी ने जोड़ा था पांचवा महा जो है महाव्रत, जिसका नाम क्या था? ब्रह्मचर्य। जो है ब्रह्मचर्य का पालन करना। तो आइए देखते हैं दोस्तों, अब जो है जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक यानी जो है चौबीसवें तीर्थंकार, जो जो यही इंपॉर्टेंस है जैन धर्म में, तो महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें यानी जो है अंतिम तीर्थंकार और वास्तविक संस्थापक भी माने जाते हैं। उन्हीं के बारे में आइए हम लोग चर्चाएं करते हैं जैन धर्म से महावीर स्वामी के बारे में। हम जो जानते हैं भैया कि चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकार परंतु जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक, परीक्षा में पूछ सकता है कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो महावीर स्वामी को, महावीर स्वामी के को जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। और जो है कौन से चौबीसवें तीर्थंकार थे।
और भैया महावीर का जन्म जो हुआ था, महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में, 540 ईसा पूर्व में, कहीं कहीं जो है पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व भी दिया गया है। 540 ईसा पूर्व में, कहीं कहीं पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में वैशाली बात से, वैशाली बात से बिहार, वैशाली के कुंड ग्राम में हुआ था इनका जन्म। वैशाली के कुंड ग्राम में इनका जन्म हुआ था। भैया महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम वर्धमान था, वर्धमान था, जो ज्ञात्री क्षत्रिय वंश से संबंधित थे। किस वंश से संबंधित थे महावीर स्वामी? ज्ञात्री क्षत्रिय वंश से संबंधित थे। इनके पिता का नाम, इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था, जो कि वाज्जी, वाज्जी, वाज्जी एक क्या था? महाजनपद, वाज्जी महाजनपद के अंतर्गत आने वाले ज्ञात्रिक, ज्ञात्रिक गण के जो है मुखिया थे। कौन? इनके पिताजी सिद्धार्थ। इनके पिता का नाम क्या था भैया? सिद्धार्थ था, जो वज्जी महाजनपद के अंतर्गत आने वाले ज्ञात्रिक, ज्ञात्रिक गण के क्या थे? ज्ञात्रिक गण के मुखिया थे। इनकी माता का नाम, ये जो है महावीर स्वामी के माता का नाम क्या था? महावीर स्वामी के माता का नाम त्रिशला था। क्या था? त्रिशला, जो लिच्छवी शासक, जो लिच्छवी शासक चेतक की क्या थी? बहन थी। इनकी माता का नाम त्रिशला था, पिता का नाम सिद्धार्थ था, जो वज्जी महाजनपद के अंतर्गत आने वाले ज्ञात्रिक गण, किस गण के? ज्ञात्रिक गण के जो है मुखिया थे। उनकी माता का नाम क्या था? त्रिशला था, जो लिच्छवी शासक चेतक की क्या थी? बहन थी। तथा इनकी पत्नी का नाम क्या था दोस्तों? इनकी पत्नी का नाम था यशोदा था। इनकी पत्नी का नाम क्या था? यशोदा था। और, और महावीर स्वामी के पुत्री का नाम, यानी जो है एक पुत्री उत्पन्न हुई थी यशोदा से, जिसका पुत्री का नाम था क्या? अणुजा। अणुजा या प्रियदर्शनी के नाम से भी जाना जाता है। महावीर स्वामी की क्या थी? पुत्री थी, जिसका नाम था अणुजा या प्रियदर्शनी था। और जिसका प्रियदर्शनी विवाह किससे हुआ था? यह प्रियदर्शनी जो विवाह हुआ था जमाली, जमाली नामक व्यक्ति से इसका जो है विवाह हुआ था। यानी जो है महावीर स्वामी के दामाद का नाम क्या था? जमाली था। और प्रियदर्शनी की शादी जमाल से हुई थी। दोस्तों एक ट्रिक है हमारी। एक बार जो है महावीर स्वामी एक जंगल में घूम रहे थे और घूमते घूमते एक लड़का दिखाई दिया, एक लड़का दिखाई दिया और जम गया। एक लड़का दिखाई दिया, जम गया। जब जम गया तो महावीर स्वामी ने कहा कि ऐसे लड़का कभी नहीं मिलेगा। जब जम गया तो उसका नाम क्या हो गया? जमाली हो गया। जम गया, जमाली जम गया तो उसका नाम क्या हो गया भैया? जमाली हो गया। यानी जो है आप कभी नहीं भूलोगे। परीक्षा में पूछा जाता है कि महावीर स्वामी के दामाद का नाम क्या था, तो महावीर स्वामी का नाम था जमाली, यानी जमाली जो है जम गया। यह कोई दिक्कत नहीं है, याद हो जाएगा, याद हो जाएगा ना। आइए थोड़ा नोट देख लेते हैं भाई, नोट देख लेते हैं। जमाली ही महावीर का प्रथम शिष्य था। परीक्षा में पूछा कि महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन थे, यानी जो है उनके दामाद, महावीर स्वामी के दामाद जमाली ही महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य था। और जो है इनका जो टकराव जो है झगड़ा, पहली झगड़ा जो है महावीर स्वामी से ही हो गई थी। ये पहला शिष्य थे और पहली बार टकराव महावीर स्वामी का जो है किससे हुआ था? जमाली से ही इनका पहली बार टकराव भी हुआ था। और जमाली ही महावीर के क्या थे? प्रथम शिष्य थे, उनके दामाद।
तो आइए देखते हैं और भी चर्चाएं भाई हम लोग। आइए भैया महावीर स्वामी से संबंधित और भी बातें जो है चर्चाएं हम लोग करते हैं। तो महावीर स्वामी ने तीस वर्ष की अवस्था में, तीस वर्ष की अवस्था में, कितने वर्ष की अवस्था में? तीस वर्ष की अवस्था में अपने बड़े भाई, अपने बड़े भाई नंदीवर्धन, यही जो है जब सिद्धार्थ का जो है मृत्यु हो जाती है तो सारा जो है कारोबार जो है नंदीवर्धन के ऊपर आ जाता है और वही जो है राजपाट संभालते हैं। तो महावीर स्वामी ने तीस वर्ष की अवस्था में अपने बड़े भाई, इनका नाम था क्या, नंदीवर्धन, नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर भैया, नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर गृह त्याग दिया, गृह त्याग दिया। यही जो है किससे आज्ञा लेकर, नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर घर को त्याग दिया। और बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद, बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद बयालीस वर्ष की आयु में, बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद बयालीस वर्ष की आयु में अंग जो क्या था, एक अंग एक सोलह महाजनपद एक जो है क्या था, महाजनपद था, जिसकी राजधानी कहाँ थी, चंपा थी। तो अंग देश के, अंग देश के जम्भी ग्राम, जम्भी, जम्भी ग्राम के बाहर ऋजुपालिका नदी या, या, या उज्जावलिका, उज्जावलिया नदी के किनारे ये जो है महावीर स्वामी जो है दोस्तों बारह वर्ष की कठोर तपस्या के बाद बयालीस वर्ष की आयु में अंग जो जिसकी राजधानी कहाँ थी, चंपा थी, अंग देश के जम्भी ग्राम के बाहर ऋजुपालिका नदी या उज्ज, उज्जवालिया नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे, किस वृक्ष के नीचे, साल वृक्ष के नीचे कैवल्य, कैवल्य मीन्स होता है दोस्तों ज्ञान, कैवल्य या ज्ञान की प्राप्ति हुई किसको, महावीर स्वामी को। <clears throat> इसके बाद महावीर स्वामी जो है जिन अथवा क्या कहलाए दोस्तों, विजेता कहलाए। ये ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर स्वामी क्या कहलाए, जिन कहलाए, जिन अथवा विजेता कहलाए। आइए देखते हैं दोस्तों हम लोग थोड़ा नोट में। हम लोग जानते हैं महावीर स्वामी, स्वामी के अन्य नाम, यानी महावीर स्वामी के बहुत अन्य नाम थे, उसको देखते हैं। महावीर स्वामी को जिन भी कहा जाता है, अरिहत भी कहा जाता है, निर्ग्रंथ भी कहा जाता है, केवलिन भी कहा जाता है और नाथ पुत्र भी कहते हैं। ये महावीर स्वामी के सब क्या है, अन्य नाम है। जिन है, अहर, अरहत है, निर्ग्रंथ है, केवलिन है और नाथ पुत्र भी है। यानी जो है अन्य नाम, महावीर स्वामी का अन्य नाम। और भैया देखते हैं महावीर स्वामी से संबंधित बातें। <clears throat> हम लोग जानते हैं भैया कि महावीर स्वामी के जो निधन हुआ था, यानी महावीर स्वामी का निधन कब हुआ था, बहत्तर वर्ष की आयु में, बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में, बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व पावापुरी, पावापुरी राजगिरी में। राजगिरी कहाँ है? राजगिरी बिहार में है। पावापुरी राजगिरी में मल्ल के शासक, मल्ल के शासक सुस्तपाल के राज्य में हुआ था इनका जो है, इनकी मृत्यु। ये जो है महावीर स्वामी मृत्यु बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी, ये जो है पावापुरी राजगिरी। राजगिरी कहाँ भैया? राजगिरी बिहार में है। मल्ल के शासक सुस्तपाल के राज्य में हुआ था इनकी जो है मृत्यु। अब देखते हैं दोस्तों हम लोग जैन धर्म के सिद्धांत। ये जो है जैन धर्म के सिद्धांत क्या है?
हम लोग आइए देखते हैं जैन धर्म के सिद्धांत हैं, जो किस सिद्धांत पे चलना है जैन धर्म संबंधित, उसी के बारे में लोग चर्चाएं करेंगे। जो जैन धर्म के सिद्धांत, ये जैन धर्म सिद्धांत क्या है, वही पंच महाव्रत, यही जो है पांच जो महाव्रत हैं वही जैन धर्म के क्या है, सिद्धांत है। तो पहला है क्या है दोस्तों, सत्य, यानी जो है सदा सत्य बोलना, सत्य। पहला जो है पांच पंच महाव्रत में सिद्धांत में पहला है सत्य, यानी जो है सदा सत्य बोलना। दूसरा है दोस्तों अहिंसा, यानी जो है हिंसा ना करना, किसी काट मार लड़ाई झगड़ा ना करना, हिंसा ना करना, ये दूसरा दोस्तों अहिंसा था जैन धर्म के सिद्धांत में। और तीसरा दोस्तों अस्तेय, अस्तेय में से दोस्तों क्या होता है, चोरी ना करना, यानी जो है अस्तेय चोरी ना करना। और दोस्तों अपरिग्रह, अपरिग्रह में दोस्तों धन न रखना, ये जो है आवश्यकता से अधिक धन न रखना, ये अपरिग्रह का अर्थ होता है। और जो है जो पांचवा जो महाव्रत था जो ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य पांचवा महाव्रत यानी ब्रह्मचर्य का दोस्तों पालन करना। और इसको जो है किसने जोड़ा था, किसने जोड़ा था, महावीर स्वामी ने पांचवा महाव्रत जोड़ा था। आइए एक बार फिर देख लेते हैं हम नोट जो इंपॉर्टेंस है। आप लोग नोट के चक्कर में पड़िए, नोट के सर जी कितना नोट बता रहे हैं, इंपॉर्टेंस फैक्ट्स है ना भाई। नोट पहले के चार महाव्रत का प्रतिपादन किसने किया था, अभी हमने बताया था। पहले जो चार महाव्रत थे उसका प्रतिपादन जो है पार्श्वनाथ ने किया था, जो क्या थे, तेईसवें तीर्थंकार थे, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकार थे। और जो है पांचवा महाव्रत, पांचवा महाव्रत किसने जोड़ा था, महावीर स्वामी ने द्वारा जोड़ा गया था। पांचवा महाव्रत किसके द्वारा जोड़ा गया था, महावीर स्वामी के द्वारा जो है दोस्तों जोड़ा गया था। तो ये थी भैया आज की हमारी जो है टॉपिक। अब इसके बारे में अभी और भी जैन धर्म के विषय में पढ़ाना है, तो ये पार्ट वन था, अब पार्ट दो में हम कवर कर लेंगे। तो यहीं से हम इजाजत लेना चाहते हैं। वीडियो आपको दोस्तों पसंद आया हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब लाइक करोगे तो हमारा उत्साह बढ़ता ही जाएगा। सब्सक्राइब करोगे दोस्तों, आप सब्सक्राइब मिस होता है सदस्य, आज हमारे सदस्य हो गए है ही नहीं। ऐसे वीडियो बनाए के बेल आइकन घंटी दबा लेना, वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। दोस्तों अगर वीडियो आपको किसी प्रकार कोई समस्या हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि अपने गलतियों को और सुधार सकते हैं और इससे भी अच्छा वीडियो बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए सभी हमारे भाई बहन जितने भी हैं, सभी देखने वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।